फ्रेंड्स, अगस्त मंथ आपका खत्म हो गया, सितंबर मंथ स्टार्ट हो गया। सितंबर मंथ की नई सीरीज स्टार्ट हुई ट्रेडिंग के लिए। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि इस मंथ में कौन-कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं ट्रेडिंग के लिए। साथ ही बात करें कौन से स्टॉक जो है इस मंथ में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। Welcome friends, my name is Kamlesh, you are watching Fearless Trading. Let's do it. Friends, August month में बहुत ज़्यादा उठा-फटक देखने को मिली और मार्केट में एक फॉल भी आया, फिर शार्प रिकवरी भी आई और अभी आप देखेंगे मार्केट हमारा ऑल टाइम हाई पे खड़ा हुआ है। तो इस लेवल पे बहुत सारे लोगों को एक कंसर्न होगा, टेंशन भी होगा कि मार्केट कभी करेक्ट कर सकता है, बड़ा फॉल दे सकता है। जाहिर सी बात है, शेयर मार्केट जितने लोग ट्रेड करते हैं सबके पास ये कंसर्न होते हैं, लेकिन बहुत सारे व्यूज़ होते हैं, उन व्यूज़ को आपको नेगलेक्ट करना, केवल आपको अपना व्यू जो आपका है उसको वॉच आउट करना है कि आपका माइंड, आपका थिंकिंग प्रोसेस, आपकी चार्ट रीडिंग क्या कहती है, आपका जो नॉलेज है उसको क्या कहता है। अगर उसको आप फॉलो करेंगे तो जो ये क्राउड में जितना सारा शोर मच रहा है उसको आप अपने व्यूज़ को क्लियर कर पाएंगे और फिर एक राइट डिसीजन आप ले पाएंगे। तो इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम कि जो bank nifty, nifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या-क्या होने वाले हैं, क्या रिकवरी हुई है, कहाँ तक फिर से फॉल आ सकता है, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। तो सबसे बात करते हैं nifty की बात करते हैं। तो nifty का अगर सबसे पहले मंथली टाइम फ्रेम की चार्ट की बात करते हैं तो अगर मंथली टाइम फ्रेम में चार्ट अगर nifty का देखेंगे तो बहुत ही क्लियर कट अगर आप देखेंगे, जिसको चार्ट को बोलेंगे कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग आपका बुलिश पैटर्न विजुअल हो रहा है। और लास्ट जब से ये बुलिशनेस स्टार्ट हुई अगर आप देखेंगे तब से ये बुलिशनेस पैटर्न चला। बीच में एक कंसोलिडेशन का पीरियड आया था जहाँ पे कंटिन्यूस आपको डोजेज बन रहे थे, लेकिन उसके बाद इसने फाइनली एक व्यू आपका फॉर्म किया है बुलिश। तो इसको अगर मंथली टाइम फ्रेम पे चार्ट पर अगर आप एनालाइज करते हैं तो मार्केट बुलिश है, तो आपको बुल साइड में ही बने रहना है। जब तक मार्केट में कोई आपको रिवर्सल का स्ट्रेटजी, रिवर्सल का सीन आपको दिखाई नहीं, तब तक आपको बिना टेंशन आपको अपने ट्रेड्स को होल्ड करना है बुल साइड में। क्लियर। सेम अगर चार्ट को हम वीकली टाइम फ्रेम पे भी कन्वर्ट करते हैं तो वीकली टाइम फ्रेम पर भी अगर आप वॉच आउट करेंगे तो बहुत ही क्लियर कट इसने ब्रेकआउट दिया हुआ है। जो लॉन्ग टर्म, जो लास्ट प्रीवियस हाई था उसके बहुत ही अच्छी कैंडल से, ये नहीं बहुत ही बेकार छोटी सी कैंडल से, बहुत अच्छी कैंडल से ब्रेकआउट दिया हुआ है। तो इस केस में अगर आप देखें वॉच वॉच करेंगे कि इंपॉर्टेंट लेवल्स कौन से होने जो हमको वॉच आउट करने हैं, तो बहुत सिंपल हम we are going to use the Fibo tool for important levels की कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाले। तो वीकली टाइम फ्रेम अगर बात करें तो वीकली टाइम फ्रेम पे जब तक nifty जो है अगर आप देखेंगे इस लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करता, लेवल is 23,726, तब तक आपको लॉन्ग साइड का ट्रेड को होल्ड करना ऑन वीकली टाइम फ्रेम पे, ध्यान रखिए क्योंकि इंपॉर्टेंट लेवल ये होने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं अब मार्केट में ऊपर कहाँ तक जा सकता है। क्लियर, ऊपर कहाँ तक जा सकता है, फॉर that हम अगेन चार्ट को कन्वर्ट करते हैं डेली टाइम फ्रेम पर। डेली टाइम फ्रेम जब चार्ट को कन्वर्ट करेंगे तो क्लियरली विजिबिलिटी आपको दिखेगी कि bank nifty nifty जो है अब कौन से लेवल तक जा सकता है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर वॉच आउट करेंगे तो सारे पैरामीटर्स आपको चेंज मिलेंगे। और अगर इसको मैं यूज़ करता हूँ फीबो टूल को, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले, कहाँ तक nifty जा सकता है। अब मैं आपको एक मैजिक ट्रिक भी सिखाने बताने वाला हूँ। तो लास्ट टाइम अगर वॉच आउट करेंगे दिस वन वाज द हमारा प्रीवियस वीक प्रीवियस हाई था, दैट इज 25,084 का। उसके ऊपर कंसिस्टेंटली आराम से bank nifty जो है ब्रेकआउट करके सस्टेन करा और एक कैंडल क्लोज भी दिया। अब अगर आप देखेंगे जो डेली टाइम फ्रेम कैंडल बनी हुई ये बहुत छोटी सी बनी है, डोजी टाइप कैंडल बनी हुई है। तो फॉर दैट रीजन अगर आपको शॉर्ट मतलब इंट्राडे में शॉर्ट ट्रेड प्लान करना है तो फॉर दैट आपको जो लेवल है 25,204 का लेवल को वॉच आउट करना होगा। इस लेवल के नीचे अगर आता है तो आप इंट्राडे में इंट्राडे में शॉर्ट प्लान कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको लॉन्ग का ट्रेड इनिशिएट करना फ्रेश लॉन्ग, तो फॉर दैट अगर bank nifty जो वापस 25,266 का लेवल क्रॉस करता है देन अगेन लॉन्ग कर सकते हैं। टारगेट आपका 25,403 हो सकता है। ना अब जो मैं मैजिक आपको बताने जा रहा हूँ कि लेवल से कितना इंपॉर्टेंट होता है। मैं अगर अगर आप देखें मैंने फीवर टूल्स का यूज़ किया हुआ है, क्लियर। अब मैं यहाँ पे एक टूल और यूज़ करता हूँ। अगर इस लेंथ को मेज़र करते हैं जो करंट में जो रेंज बनाई हुई है, इस रेंज का अगर मिडिल को आप वॉच आउट करेंगे तो सिंपली इस मिडिल पे ही आपका bank nifty जो है क्लोज हुआ है। दैट मीन्स इतना इंपॉर्टेंट होता है, रेलेवेंस होता है लेवल्स का, क्लियर। तो आपको सिंपली वॉच आउट करना है इस वीक में जो विंटर डे अगर ट्रेड प्लान आपको करना है तो फॉर दैट अगर ये 25,223 का लो को होल्ड कर लेता है देन आप लॉन्ग के लिए प्लान प्लान कर सकते हैं। अगर ये होल्ड नहीं कर पाता देन आप इंट्राडे में शॉर्टिंग की प्लानिंग कर सकते हैं। अपर साइड में अगर आप देखेंगे twenty four twenty five thousand two hundred sixty eight का लेवल है, इसके ऊपर अगर लॉन्ग लॉन्ग जाता है तो फिर आप लॉन्ग का ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। जब तक जब तक लॉन्ग का ट्रेड इनिशिएट करते हैं तो अगर पोजिशनल जाना है तो उन, उस केस में भी आपको यही लो आपका या स्टॉप लॉस आपका वर्क करने वाला है, क्लियर। ये तो बात है nifty के कंप्लीट लेवल्स के बारे में। चलिए बात करते हैं bank nifty के लेवल्स में कौन से इंपॉर्टेंट लेवल आपके bank nifty के होने वाले हैं। नाउ bank nifty की बात करेंगे अगर मंथली टाइम फ्रेम पे, bank nifty के मंथली टाइम फ्रेम में जो डेटा है थोड़ा सा डिफरेंट दिखेगा आपको nifty से, क्योंकि nifty अपना एटीएच के ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन bank nifty में अभी भी एटीएच जाने में यानी 53,337 77 के पास पहुंचने में अभी भी स्पेस है। लेकिन मंथली टाइम पर एक अच्छा इसने इस सिंपल क्या मिला हुआ कि जिसने पुल बैक लिया हुआ है, इस पुल बैक का आराम से इसने होल्ड किया। जो लास्ट लेवल था हमारा स्विंग लो दैट इज 49,988, इसको होल्ड किया और इसके ऊपर सस्टेन करा है और एक बुलिश टाइप का पैटर्न क्रिएट हुआ है, नो डाउट एक बुलिश टाइप का पैटर्न क्रिएट हुआ है। इस केस में अगर ये बैंक bank nifty अगर आपका हाई जो है 51,869 के ऊपर ट्रेड करना रहता है, ध्यान रखिए अगर इसके ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है तो फिर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि bank nifty भी आपका ऑल टाइम हाई के पास जा सकता है। ये तो बात है मंथली टाइम फ्रेम। अगर सेम अगर वीकली टाइम फ्रेम में कन्वर्ट करेंगे तो वीकली टाइम फ्रेम डेटा कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग दिखेगा, क्योंकि अगर आप देखेंगे लास्ट टाइम इसने जब फॉल आया था, फॉल के बाद ट्रूजर बॉटम टाइप का पैटर्न क्रिएट किया था, एग्जैक्ट सपोर्ट लेवल पर क्रिएट किया हुआ था। अब वहाँ से एक अच्छा फॉलोअप आपको देखने को मिल रहा है। तो इस केस में क्या हुआ, अगर bank nifty वापस से ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो इंपॉर्टेंट लेवल्स है कि bank nifty यहाँ से जो अगर हाई हाई निकालता है तो फर्स्ट लेवल है 51,848 का लेवल है और उसके पास में आपका 52,000 का राउंड लेवल नंबर भी है। तो दोनों दोनों ही नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको अगर क्रॉस कर लेता है तो फिर आपको एटीएच की तरफ आपका बढ़ जाएगा। तो लॉन्ग का ट्रेड अगर आपको इनिशिएट करना है तो इस हाई को मार्क कर लीजिएगा, इस हाई के ऊपर निकलता तो आपको एक स्पेस ट्रेड आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है, क्लियर। अगर सेम चार्ट को कन्वर्ट करते हैं डेली टाइम फ्रेम पर, डेली टाइम फ्रेम में चार्ट को कन्वर्ट करेंगे तो अगेन जो ये लेवल है अगर आप वॉच आउट करेंगे कि फॉल हुआ, फॉल होने के बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे डबल बॉटम पैटर्न क्रिएट किया और फिर यहाँ स्लो एंड स्टडी ऊपर जा रहा है, वापस से पुल बैक है, फिर से ऊपर जा रहा है, तो एक अच्छा साइन है बुलिशनेस का। और सेम अगर मैं यहाँ पे फीबो टूल का यूज़ करता हूँ कि कौन से लेवल्स कहाँ तक जाएंगे, तो फिर से आपको विजुअल होगा कि एग्जैक्ट जो अभी हॉल्ट लिया है ये जीरो पॉइंट फाइव परसेंट पे हॉल्ट लिया हुआ है bank nifty ने। अगर इस लेवल को ब्रेकआउट, ब्रेकआउट करता है तो फिर से जो नेक्स्ट लेवल है zero point six one eight होगा, जो कि fifty one thousand nine hundred forty eight का लेवल होने वाला है। That means अगर इस लेवल को ये पार कर लेता है तो उस केस में आपको यहाँ पे तक का टारगेट के लिए होल्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो बात हो गई bank nifty और nifty के बारे में। चलिए बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में कि इस इस मंथ में और इस वीक में कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो अच्छा रिटर्न प्रोवाइड कर सकते हैं, एक अच्छा ट्रेड बन सकते हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी क्रिएट हो रही है। बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो आपके ऑल टाइम हाई पे आसपास भी हैं, लेकिन उसमें कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जिसको जिसमें हम ट्रेड ले, अगर लेते हैं तो एक अच्छा पैसे बन सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा इसमें आपका रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, कैपिटल पोजीशन साइजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको जरूर मैटर करिएगा ना। सबसे पहले स्टॉक की हम बात कर लेते हैं जो इस वीक में अच्छा परफॉर्म कर सकता है, that is your जो फर्स्ट स्टॉक है that is your plastic plastic blends India limited. अगर मैं बात करता हूँ इस स्टॉक की, इस स्टॉक का अगर मंथली टाइम फ्रेम में चार्ट देखेंगे तो मंथली टाइम फ्रेम में इस चार्ट इस स्टॉक ने बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट किया हुआ अपने लॉन्ग जो लास्ट टाइम इसने टू थाउजेंड, अगर आप मैं यहाँ पे उसको देखते हैं तो ये लास्ट में जो हाई बनाया था दैट थ्री जुलाई टू थाउजेंड सेवनटीन में बनाया था, तब से लेकर अब तक इसको ब्रेकआउट नहीं किया हुआ है और बहुत अच्छा कंसोलिडेशन करने वाली ब्रेकआउट इस मंथ ब्रेकआउट किया हुआ है। तो जैसे ही अगर ये थ्री सिक्सटी के ऊपर निकलता है तो बहुत अच्छा आपको, आपको ट्रेड मिल सकता है, क्योंकि अगर आप देखें लास्ट कपड़ा काफ़ी अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। वीकली टाइम फ्रेम पे भी अच्छा बिल्डअप दिख रहे हैं वॉल्यूम के, एक कप एंड हैंडल टाइप का पैटर्न क्रिएट हुआ है। और डेली टाइम फ्रेम पे भी अगर आप देखेंगे तो लास्ट कपल ऑफ मंथ जो लास्ट स्विंग हाई था उसको इसने ब्रेक किया है और ब्रेक करके अच्छा से ट्रेड कर रहा है। तो अगर इसके ऊपर निकलता है तो यहाँ से एक बहुत अच्छा पोटेंशियल है कि यहाँ से फाइव हंड्रेड सेवेंटी थ्री तक का टारगेट आपको ये स्टॉक आपको दे सकता है। तो इसको अपने इस स्टॉक अपने रडार पे आप जरूर रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की, that is Arihant capital markets. अगर आप देखेंगे इस स्टॉक को तो मंथली ये लास्ट टाइम अगर आप देखें जो लास्ट लो लगा था एक जून 2021 में लो लगा था, उसका मार्केट कंटिन्यूसली आपका रिवर्स कर रहा और वापस इसने हाई बनाया हुआ था दो मार्च 2022 को, वहाँ से फिर से रिट्रेस करके वापस नीचे आ गया था और वापस से ये उसी जोन में आकर खड़ा हुआ। ध्यान रखिएगा वापस से ये उसी जोन में आके खड़ा हुआ है, नहीं जो लास्ट टाइम आपका हाई था उसके आसपास में आकर खड़ा हुआ है। तो ये भी स्टॉक अगर बहुत अच्छा लग रहा है चार्ट पे। और सेकंड थिंग अगर आप देखेंगे वॉल्यूम बिल्डअप, वॉल्यूम बिल्डअप ही दोनों ही ऑसम देखने को मिल रहा है इस लेवल पे। तो अगर इस स्टॉक आप बात करते हैं इस स्टॉक को वीकली टाइम फ्रेम पे, देखिए वीकली टाइम फ्रेम पे भी सेम बहुत अच्छे तरीके से ये ऊपरी लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है और यहाँ से जब ब्रेकआउट अगर ये करता है, ब्रेकआउट अगर लेवल आपका 96 का लेवल छोटा सा स्टॉक अगर ब्रेकआउट करता है तो काफ़ी अच्छा टारगेट आपको इसमें देखने को मिल सकता है। अगर इसी स्टॉक हम डेली टाइम फ्रेम पे भी देखेंगे तो मल्टीपल टाइम्स इसने इस एरिया को हिट कर चुका है। अगर आप देखेंगे मल्टीपल टाइम हिट करने में जो लास्ट स्विंग हाई था इसको अगर आप ब्रेकआउट करके सस्टेन करा, वॉल्यूम अगर आप देखें वॉल्यूम बहुत अच्छा बिल्डअप हो रहा है। तो इस केस में अगर आप यहाँ से ब्रेकआउट करता है तो बहुत ही अच्छा इस स्टॉक जो है यहाँ से रिटर्न आपको प्रोवाइड करता है। रिटर्न का कैलकुलेशन आप करते हैं तो ऑलमोस्ट रिटर्न जो है ये आपको 173 पॉइंट, तो मतलब ये ऑलमोस्ट 95 रुपये से 173 ऑलमोस्ट डबल हो सकता है स्टॉक यहाँ पे। इस स्टॉक को भी आप अपने, अपने रडार पे आप जरूर रखिएगा। तो गाइस ये थी डिटेल एनालिसिस इस, इस वीक के ट्रेडिंग सेटअप के बारे में, कैसे आपको इंडेक्स में ट्रेड प्लान करना है, साथ ही कैसे स्टॉक में ट्रेड प्लान करना है। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसके लिए लाइक तो जरूर मत साथ है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते ही रहे। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में next analysis. Till that be fearless, live fearless.